हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. मैं आज आपके साथ Gola kabab की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बहुत ज़्यादा सिंपल है, इजी है और जूसी बनेंगे Gola kabab. खाने में चटपटे होंगे और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। Instant रेसिपी मैं आपको बताऊंगी जिसे मैरिनेट भी हमें नहीं करना पड़ेगा और बहुत जल्दी ये चटपटे से हमारे Gola kabab बन जाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाएं। मैंने यहाँ पर मटन को मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है। आप चाहो तो आप कीमा भी ले सकते हो। इसके अंदर हम प्याज ऐड कर देंगे। उसके बाद हरा धनिया हमें इसके अंदर डालना है। अदरक लहसुन का पेस्ट इसके अंदर डालेंगे। थोड़ा सा सूखा हमें जो धनिया होता है उसे क्रश कर कर डाल देंगे इसके अंदर। उसके बाद सौंफ डाल देंगे, थोड़ा सा दरदरी कूटी हुई सौंफ है। उसके बाद जाएगा garam masala powder. मैंने यहाँ पर आधा चम्मच garam masala powder लिया है। उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर और इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। जितना आपको नमक का टेस्ट पसंद हो उतना आपके हिसाब से आप डाल सकते हो। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे अमचूर पाउडर। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच अमचूर पाउडर लिया है और हल्दी पाउडर। अब इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच साबुत ज़ीरा और आधा ही चम्मच हम इसके अंदर धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। क्योंकि मैंने थोड़ा ही कीमा लिया है तो आप अपने हिसाब से, आप जितना बना रहे हो उस हिसाब से आप ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर एक ही हरी मिर्च ली है क्योंकि मैंने लाल मिर्च भी इसमें ऐड की है और उसे भी मैंने बारीक कट कर कर डाली है। अब आधा नींबू का जूस ले लेंगे और उसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे। नींबू के जूस से ये बहुत ज़्यादा चटपटे भी बनेंगे और टेस्टी भी बहुत होंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो हमने मसाले ऐड किए हैं वो सभी मसाले इसके अंदर अच्छे से पहुंच जाए। मैं chat masala ऐड करना भूल गई थी तो अब मैं chat masala ऐड कर रही हूँ। फिर से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे मैरिनेट कर कर आप इसे रख सकते हो। आप अगर रखना चाहते हो तो मैंने मैरिनेशन नहीं की है, मैं डायरेक्ट इसे बना रही हूँ। हमें क्या करना है, हाथ की हेल्प से हाथों पर कबाब का जो मिक्सचर है वो ले लेना है और उसके अंदर एक पेंसिल ले लेनी है और वो पेंसिल बीच में रखकर इसे हमें गोला के शेप में, जैसे कि पूरा सर्कल भी नहीं होना चाहिए, और इस शेप में हमें इसे प्रेस करना है। ये अपने आप ही बन जाएंगे, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी और ये रेडी हो जाएंगे। कुछ इस तरह से आपको सभी Gola kabab बनाकर रख देने हैं। अब हम ले लेंगे एक पैन, कोई भी पैन चलेगा आपके पास जो अवेलेबल हो वो। मैं यहाँ पर नॉनस्टिक पैन पर बना रही हूँ तो उसके ऊपर हम तेल ऐड कर देंगे और सभी बनाए हुए Gola kabab इसके ऊपर रख देंगे और इसे हम शैलो फ्राई कर लेंगे। इसे भूनने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि हमने मैरिनेशन तो नहीं की है, लेकिन इसे हमें स्लोली भूनना है, ज़्यादा फास्ट गैस पर नहीं भूनना है। ये जो हमारा मटन है वो पकना भी चाहिए, इसीलिए हमें इसे पूरा अच्छे से गलने तक पकाना है और इसे हमें ऐसे ही शैलो फ्राई करना है। जब सभी कबाब का कलर चेंज हो जाए तब हम समझ लेंगे कि ये रेडी हो गए हैं। तो उस वक्त तक हमें इसे भूनना है।
पूरे पेशेंस के साथ आपको ये Gola kabab बनाने हैं, क्योंकि इसे शैलो फ्राई जब हम करते हैं तो थोड़ा टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो इसीलिए आपको सुकून से ये काम करना है। इसे हम पलटते हुए अच्छे से सेंक लेंगे, सभी तरफ से हमें अच्छे से इसका कलर चेंज कर लेना है। तो ये Gola kabab जो है मेरे रेडी हो गए हैं। अब इसे ऐसे ही बस एक मिनट और हम स्लो गैस पर ही इसे भूनने देंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे। तो लो जी, Gola kabab हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम इसे प्लेटिंग करते हैं। तो हम एक प्लेट में पहले इसे निकाल लेंगे, फिर हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। बहुत Instant रेसिपी है और बहुत जल्दी ये बन जाएंगे, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। नो मैरिनेशन, नथिंग एल्स, कुछ भी आपको करना पड़ेगा। ज़रूरी नहीं है कि आपको इसको मैरिनेट कर कर रखो, आप इंस्टेंट इसे बना सकते हो, जैसे कि मैंने इंस्टेंट ही बनाए हैं। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप पहले मैरिनेट कर कर भी रख सकते हो और फिर जब आपको बनाना हो तब आप इसे बना सकते हो।
I
hope कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना। आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो subscribe ज़रूर कर दो। Stay tuned with me guys for the more recipes. Bye bye, अल्लाह हाफिज़, thanks for watching.